Hello and welcome to my YouTube channel my classroom. आज हम क्लास एट के सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ का चैप्टर सिक्स हमारी आपराधिक न्याय प्रणाली करेंगे। आपने अक्सर किसी न किसी अपराध के बारे में सुना होगा या देखा होगा। जब भी हम किसी अपराध के बारे में सुनते या देखते हैं तो सबसे पहले हम पुलिस को खबर करते हैं। और रियल लाइफ में या फ़िल्मों में हमने अक्सर ये देखा है कि जो पुलिस होती है वो सबसे पहले रिपोर्ट दर्ज करती है और अपराधियों को गिरफ़्तार करती है। अपराधियों को गिरफ़्तार करने में पुलिस की जो भूमिका होती है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है और उसके आधार पर कहीं ना कहीं हम ये सोच लेते हैं कि जो पुलिस होती है वही ये तय करती है कि कोई अपराधी है या नहीं, लेकिन ऐसा नहीं होता। जब किसी व्यक्ति को गिरफ़्तार किया जाता है तो अदालत ये तय करती है कि आरोपी वाकई में दोषी है या नहीं है। हमारा जो संविधान है उसके अनुसार अगर किसी भी व्यक्ति पर कोई भी आरोप लगाया जाता है तो उसे निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार दिया जाता है। आज हम इस वीडियो में इसी बात की चर्चा करेंगे कि जो निष्पक्ष सुनवाई होती है वो क्या होता है, जो सरकार होती है, सरकारी वकील होता है या फिर जो डिफेंस लॉयर्स होते हैं, जो जज होते हैं, पुलिस होती है, इन सब की क्या भूमिका होती है इसमें, इन सारे पॉइंट्स की चर्चा आज हम इस वीडियो में करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना ताकि आपको पूरा चैप्टर अच्छे से समझ में आए और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। हमारी बुक में सबसे पहले एक केस स्टडी दी गई है, एक चोरी की घटना दी गई है जिसे राज्य बनाम शांति कहा गया है, क्योंकि ये जो केस स्टडी है इसमें चोरी की घटना है, जो एक शांति नाम की लेडी होती है उसके ऊपर चोरी का इल्ज़ाम लगाया जाता है, ठीक है। तो अगर समाज में कभी भी इस तरह की कोई घटना होती है कि कहीं पर चोरी हो जाए या किसी का मर्डर कर दिया जाए या किसी को दहेज के लिए जला दिया जाए, तो ये सारी जो घटनाएँ होती हैं वो ना सिर्फ एक व्यक्ति को या उसके परिवार को नुकसान पहुंचाती है, उनको मतलब परेशान करती हैं, बल्कि ये पूरे समाज के लिए बहुत बुरा साबित होती है। वो सिर्फ उन लोगों के लिए ही आ, मतलब ख़तरनाक नहीं होती है, उनके लिए ही दुख का कारण नहीं होती, बल्कि वो सबको इफ़ेक्ट करती है उस समाज में। क्योंकि जैसे चोरी की घटना है, अगर ऐसा होता है किसी समाज में, अगर चोरी की घटना होती है तो कहीं ना कहीं जो दूसरे लोग होंगे जिनका थोड़ा ऐसे क्रिमिनल माइंड सा होगा, तो उन्हें ये लगेगा कि चोरी करना बहुत नॉर्मल सा है, मतलब आजकल तो बहुत नॉर्मल हो गया है, हम भी कर सकते हैं। कहीं ना कहीं उनके दिमाग में ये चीज़ें आ सकती हैं। इसके अलावा जो आम इंसान होंगे, जो थोड़े से मतलब डरे हुए से लोग होंगे, उन्हें ये लगेगा कि हमें बहुत डर के रहना पड़ेगा, या फिर उनके मन में बहुत ज़्यादा डर आ सकता है कि ये चोरी करना या फिर हत्या करना आजकल इतना नॉर्मल हो गया है कि हम बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं हैं। तो ये जो चीज़ें हैं वो पूरे समाज को इफ़ेक्ट कर रही हैं, इसीलिए इसे राज्य बनाम शांति कहा गया है। इसे हम वीडियो के लास्ट में भी डिस्कस करेंगे इस पूरी घटना को। अब हम अपनी केस स्टडी स्टार्ट करते हैं। ये घटना है अट्ठाईस अट्ठारह जुलाई 2006 की।
एक दिन जब जो मिसेस शिंदे होती हैं, मुंबई में रहने वाली मिसेस शिंदे, जिनका हार चोरी हो जाता है, और मिसेस शिंदे अपने हस्बैंड को जाके कहती हैं कि मिस्टर शिंदे को बताती हैं वो कि मेरा हार चोरी हो गया है और मुझे शक है कि इसे शांति ने चुराया है। शांति उनके यहाँ पे काम करने वाली लेडी होती है। शांति हेम्ब्राम पिछले तीन साल से उनके घर काम कर रही है। फिर मिसेस शिंदे शांति से कहती हैं कि तू तुम चोरी भी करने लगी। शांति बताती है कि उसने चोरी नहीं की। वो डायरेक्ट जाके उसको बोल देती है कि तुमने चोरी करना स्टार्ट कर दिया, और वो बेचारी बोलती है कि नहीं, मैंने चोरी नहीं की है। उसके बाद जो मिस्टर शिंदे होते हैं वो शांति के बॉक्स की तलाशी लेते हैं और उसमें एक एनवलप निकलता है जिसमें दस हज़ार रुपये होते हैं। वो शांति पर चिल्लाने लगते हैं क्योंकि उनको यकीन हो जाता है कि ये जो पैसे हैं वो शांति ने हार बेच के इकट्ठा किए हैं। उसके बाद शांति बोलती है कि नहीं, उसने चोरी नहीं की। शांति बताती है कि ये जो पैसे हैं वो अपने भाई के साथ मिलकर जमा कर रही है। उसका जो भाई होता है वो एक मज़दूर होता है और दोनों लोग मिल के ये पैसे जमा कर रहे कर रहे हैं, ऐसा वो बोलती है अपने साहब को, क्योंकि उसको जो गाँव है, उसका जो गाँव है वहाँ पर उसको बैल खरीदना है। वो बोलती है कि वो बेगुनाह है, लेकिन जो मिस्टर शिंदे और मिसेस शिंदे होते हैं वो दोनों ही इस बात को नहीं मानते हैं और जो मिस्टर शिंदे होते हैं वो सीधा थाने पहुँच जाते हैं और वहाँ पर जो सब इंस्पेक्टर होते हैं वो एफआईआर दर्ज करते हैं, क्योंकि ये जो घटना है वो चोरी की घटना है। इस वजह से सबसे पहले एफआईआर दर्ज की जाती है। एफआईआर जिसे हिंदी में प्रथम सूचना रिपोर्ट कहा जाता है, जो पुलिस होती है वो एफआईआर दर्ज करती है। इस तरह की अगर कोई घटना होती है उसके बाद ही वो जांच पड़ताल कर सकती है। और जो एफआईआर होता है उसमें डेट लिखी जाती है, टाइम लिखा जाता है, प्लेस लिखा जाता है, अगर कोई गवाह है तो उसका भी उल्लेख किया जाता है एफआईआर में प्रॉपर तरीके से। और जो एफआईआर होती है वो पुलिस के पास एक बिल्कुल स्पेशल तरह का फॉर्म होता है, उसमें पूरा प्रोसेस करने के बाद जिसने शिकायत करवाई है उसके सिग्नेचर भी लिए जाते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस होता है वहाँ पे। उसके बाद जो सब इंस्पेक्टर राव होते हैं वो मिस्टर शिंदे के घर आ जाते हैं। वहाँ जो मिस्टर और मिसेस शिंदे के बयान दर्ज किए जाते हैं। मिसेस शिंदे जो होती हैं वो बताती हैं कि कैसे आ, मतलब वो हार ढूंढ रही थी, उनको कहीं जाना था तो वो हार ढूंढ रही थी और उन्होंने देखा कि वो हार नहीं है, ठीक है, और उनको पूरा यकीन होता है कि हाँ ये हार शांति ने ही चुराया है। फिर वो बोलते हैं कि और शांति के पास शांति के पैसों के लिफाफे को सील करके सबूत के तौर पर रख लेते हैं। फिर वो जो पुलिस इंस्पेक्टर होते हैं वो शांति के पैसों का जो लिफाफा होता है उसको सील करके अपने पास सबूत के तौर पर रख लेते हैं और शांति को गिरफ्तार करके ले जाते हैं।
19 जुलाई 2006 उसके बाद नेक्स्ट डे जब थाने में शांति का भाई सुशील आता है और सब इंस्पेक्टर राव से विनती करता है कि वह शांति को छोड़ दे, लेकिन सब इंस्पेक्टर कहते हैं कि उसने हार चुराया। फिर उसका ब्रदर आके उनको बोलता है कि उसको छोड़ दो शांति को, लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, उसने हार चुराया है, अदालत से ज़मानत का आदेश लेकर आओ। फिर वो कहते हैं कि तुम जाके आ, मतलब अदालत से बेल लेके आओ। लेकिन जो सुशील होता है वो कहता है कि वह वकील की फ़ीस कहाँ से लगा लाएगा, उसके लिए कौन ज़मानती बनेगा, आपने हमारी सारी कमाई को सील कर के रख ली है। फिर वो कहता है मैं कहाँ से जमानती लेके आऊँ, आपने तो मेरे सारे पैसे रख लिए हैं। सब इंस्पेक्टर राव सुशील को भी दो दिन तक हवालात में रखते हैं। उसके बाद बिना उसकी गलती के, यानी उसके ब्रदर की बिना किसी गलती के, वो जो सब इंस्पेक्टर होते हैं वो उसको हवालात में डाल देते हैं। उसे सब इंस्पेक्टर राव एवं कई कांस्टेबल पीटते हैं और उसे गालियाँ देते हैं। उसके बाद उसको उसके ब्रदर को बिना बात के पीटा जाता है, उनको गालियाँ दी जाती हैं। पुलिस उस पर दबाव डालती है, यानी उस पर प्रेशर डालती है कि वो ये कबूल कर ले कि उससे मतलब ये मनवाने की वो लोग कोशिश करते हैं कि उसकी जो बहन है और वो है, वो दोनों मिलके घरेलू नौकरों का एक गिरोह चलाते हैं और वह गिरोह घरों में जा जा के चोरी करता है। वो कहते हैं कि तुम ऐसा मान लो कि हाँ, मतलब कबूल कर लो इस बात को कि तुम और तुम्हारी बहन मिलके चोरी करवाने का काम करते हो। मिसिस शिंदे के पड़ोस से गहनों के गायब होने की कुछ और शिकायतें भी आ चुकी हैं। वो कहते हैं कि जो मिसेस शिंदे हैं उनके पड़ोस से गहनों के गायब होने की और भी बहुत सी शिकायतें आ चुकी हैं, तो तुम ये बात मान लो कि हाँ तुम लोग ही चोरी करवाते हो। जब सुशील बार बार यही कहता रहता है कि वह निर्दोष है और फैक्ट्री में मजदूरी करता है, तो दो दिन बाद पुलिस उसे छोड़ देती है। लेकिन बार बार जो सुशील होता है वो यही बात रटता रहता है कि नहीं मैं मजदूर हूँ, मैंने चोरी नहीं की, मैंने चोरी नहीं की। तो उसके बाद वो उसे छोड़ देते हैं। जो पुलिस होती है दो दिन बाद उसे छोड़ देती है। उसके बाद तेईस अगस्त 2006 आ जाता है, लगभग एक महीना बीत चुका है। अदालत ने एक महीने बाद फिर शांति की जमानत की अर्जी मंजूर कर ली, लेकिन कोई भी बीस हज़ार के लिए उसका जमानती बनने को तैयार नहीं था। जब अदालत ने उसकी जमानत मंजूर कर ली थी तो कोई भी मतलब बीस हज़ार के लिए उसका जमानती नहीं बनना चाहता था और इसकी वजह से जमानत के बावजूद उसे जेल में ही रहना पड़ा। और फिर जो शांति होती है वो गहरे सदमे की हालत में पहुँच जाती है। वो बहुत डरी हुई थी कि मुकदमे की, मुकदमे का क्या नतीजा होगा। वह सोचती है कि उसने कुछ किया नहीं, उसकी कोई गलती नहीं, सिर्फ मैडम के शक के आधार पर उसे सलाखों के पीछे रहना पड़ रहा है। तो वो सोचती है कि सिर्फ मैडम को ये शक है कि मैंने चोरी की है और इसके आधार पर मुझे यहाँ पे जेल में रहना पड़ रहा है। किसी ने मुझे चोरी करते हुए नहीं देखा, बस मैडम को शक है, इस वजह से मुझे जेल में डाल दिया गया है और पता नहीं ये केस, इस केस का क्या होगा, इसका क्या नतीजा आएगा, मुझे कब तक जेल में रहना पड़ेगा। वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है इस बात को लेके।
फिर 14 सितंबर 2006 पुलिस ने मजिस्ट्रेट की अदालत में आरोप पत्र दायर कर दिया। अदालत की ओर से आरोप पत्र और गवाहों के बयानों की एक नकल शांति को दे दी जाती है। उसके बाद जो पुलिस होती है वो चार्जशीट बनाती है और उसको वो मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश कर देती है। जो मजिस्ट्रेट होते हैं और जज होते हैं, इनमें एक फ़र्क होता है। जितने भी सिविल मामले होते हैं उनकी सुनवाई जज के द्वारा की जाती है, बल्कि जो भी क्रिमिनल मामला होता है, जैसे कि ये जो मामला है चोरी का मामला है, तो इसकी जो सुनवाई है वो मजिस्ट्रेट के द्वारा की जाती है, ठीक है। तो उसके बाद जो पुलिस है वो पूरा एक चार्जशीट बनाती है, उसमें हर चीज़ के बारे में लिखा होता है कि चोरी कब हुई, किस तरह से हुई, मतलब ये सारी चीज़ें लिखी होती है। तो पूरा एक चार्जशीट बना के वो दे देती है अदालत में। फिर अदालत की ओर से आरोप आरोप पत्र और गवाहों के बयानों की एक जो कॉपी होती है उसको शांति को दे दिया जाता है। शांति अदालत को बताती है कि चोरी के झूठे इल्ज़ाम से बचने के लिए उसके पास कोई वकील नहीं है। मजिस्ट्रेट महोदय शांति की दलील सुनकर अभिवक्ता कमला रॉय को सरकारी खर्च पर दबाव बचाव पक्ष का वकील बना देते हैं। उसके बाद जो शांति होती है वो ये कहती है कि उसको अपना बचाव करने के लिए ऐसा कोई वकील नहीं है उसके पास, क्योंकि उसके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो अपने लिए एक वकील रख सके। इसीलिए जो मजिस्ट्रेट होते हैं, मजिस्ट्रेट महोदय होते हैं, वो उसको एक अभिवक्ता वकील मतलब करके देते हैं। कमला रॉय नाम होता है उनका, और वो सरकारी खर्च पर उसके बचाव के लिए रखी जाती है। क्योंकि संविधान का जो हमारा अनुच्छेद 22 है, यानी संविधान में जो हमारा आर्टिकल 22 है, उसके अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को एक वकील के जरिए अपना बचाव करने का अधिकार प्राप्त है। अगर किसी भी व्यक्ति पर ऐस इस तरह का कोई इल्ज़ाम लगता है तो उसके पास पूरा अधिकार है कि वो हमारे आर्टिकल 22 में, क्योंकि ये चीज़ लिखी गई है कि उस व्यक्ति को एक वकील रखने का अधिकार है, वो अपने पक्ष में सुनवाई करवा सकता है, ठीक है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति ऐसा है जो जिसके पास पैसे नहीं है और वो एक वकील नहीं अफोर्ड कर सकता, तो हमारा जो अनुच्छेद यानी आर्टिकल थर्टी नाइन ए है, उसमें ये कहा गया है कि अगर नागरिकों को आ, मतलब ऐसा है नागरिकों के साथ कि वो गरीब है, उनके पास पैसे नहीं है, तो जो राज्य होगी वो उनको वकील प्रोवाइड करवाएगी, ठीक है। तो थर्टी नाइन ए में ऐसे नागरिकों को वकील मुहैया कराया जाता है, यानी दिया जाता है, जिनकी जो गरीब होते हैं या किसी वजह से वकील नहीं रख पाते हैं, ठीक है। तो इस तरह जो कमला रॉय होती हैं वो शांति की वकील बनती हैं। फिर जो अधिवक्ता कमला रॉय शांति से अदालत में मिलती हैं, शांति उन्हें अपने मुकदमे के कागज़ देती है और बताती है कि मालिकों ने हार चुराने का झूठा इल्ज़ाम उस पर लगाया है। उन्हें शांति के बक्से में दस हज़ार रुपये मिले हैं।
उन्हें लगता है कि उसने हार बेचकर ही यह पैसा हासिल किया था, लेकिन वो बताती है कि यह उसकी बचत के पैसे हैं। फिर वो अपनी सारी बात अपनी वकील को बताती है कि इन लोगों को ऐसा लगता है कि जैसे मैंने ही पैसे चुराए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, मैंने आ, मतलब अपनी बचत की है, ये मेरी सेविंग्स के पैसे हैं, जो मेरी मालकिन है वो मुझे हर महीने एक हज़ार रुपये देती हैं। उसके बाद 11 दिसंबर 2006 आ जाता है। अदालत शांति पर आरोप लगाती है कि उसने श्रीमती शिंदे का सोने का हार चुराया है और चोरी के हार को बेचकर शांति को जो दस हज़ार रुपये मिले हैं उसके पास है, लेकिन शांति कहती है कि वो निर्दोष निर्दोष है। वो बार बार यही बात कह रही होती कि नहीं वो निर्दोष है, इसकी सुनवाई की जाए। फिर सुनवाई करने का टाइम आता है, आठ मार्च 2007 आ जाता है। सरकारी वकील राज्य की ओर से मुकदमे में हाजिर होते हैं, क्योंकि ये जो मामला है हमने स्टार्टिंग में ही देखा, ये राज्य बनाम शांति का मुकाबला है। तो इसमें जो सरकारी वकील होंगे वो आ, सर मतलब राज्य की तरफ से मुकदमे को लड़ेंगे और जो डिफेंस हमारी डिफेंस लॉयर होंगी वो हमारी शांति की तरफ से इस मुकदमे को लड़ेंगी। ठीक है, सरकारी वकील राज्य की ओर से मुकदमे में हाजिर होते हैं और श्रीमती एवं श्री शिंदे को मुख्य गवाह के रूप में पेश करते हैं और मिसेस शिंदे से पूछते हैं कि बताइए आपका हार किस तरह गायब हुआ। उसके बाद वो जो श्रीमती शिंदे होती है, मिसेस शिंदे, जिनका हार चोरी होता है, उनको बुलाया जाता है, उनसे पूछा जाता है कि चलिए आप बताइए आपका हार कैसे चोरी हुआ। फिर मिसेस शिंदे बताती हैं कि उनका सोने का हार दराज में रखा था, उसे शांति ने चुराया है, शांति के अलावा और कोई उनके कमरे में नहीं जाता। मिसेस शिंदे ने उसके मिस्टर शिंदे ने उसके संदूक की तलाशी ली थी, वहाँ लिफाफे में दस हज़ार देखकर वह अचंभे में पड़ गए थे। शांति को यह पैसा मेरा हार बेचकर मिला है, वह चोर है। वो लगातार यही बात बोलती हैं कि उस कमरे में कोई नहीं जाता, सिर्फ यही साफ़ सफाई करने जाती है, तो इसी ने पैसे चुराए हैं। और जब हमने आ, मतलब तलाशी ली थी मेरे हस्बैंड ने, तो वहाँ पर दस हज़ार रुपये मिले थे, तो ज़रूर ये जो पैसे हैं इसने बेच के मेरा हार और तभी इसके पास आए हुए हैं, ये चोर है। इसके बाद जो अभिवक्ता श्रीमती शिंदे से जिरह करती हैं, फिर जो डिफेंस लॉयर होती हैं कमला की, सॉरी शांति की, शांति की जो डिफेंस लॉयर होती हैं वो उससे जिरह करती हैं। जिरह का मतलब होता है कि जब कोई गवाह अदालत में अपना बयान दे देता है, जैसे कि मिसेस शिंदे ने अपना बयान दे दिया, तो उसके बाद जो दूसरे पक्ष का वकील है वो उससे कुछ सवाल पूछता है, जिससे कि उसके जो पिछले बयान होते हैं उसे गलत या सही साबित किया जाता है। क्रॉस क्वेश्चन टाइप का होता है ये, ठीक है, तो इसे जिरह कहा जाता है हिंदी में। कि अपने शांत मतलब वो कहती है कि आपने शांति को चोरी करते हुए देखा, ना ही आपको शांति के पास चोरी का हार मिला। पिछले तीन साल में जब से शांति आपके घर पर काम कर रही है तब से कोई भी चीज़ आपके घर में चोरी नहीं हुई। आप हर महीने उसे एक हज़ार पगार भी देती हैं। वो कहती हैं कि पिछले तीन साल से तो आपके यहाँ पे कुछ भी चोरी नहीं हुआ है और आप हर महीने उसे एक हज़ार की पगार भी देती हैं। इसके अलावा आपने उसको चोरी करते हुए देखा भी नहीं है, तो आप ये कैसे कह सकती हैं कि उसने चोरी किया है। उसके बाद 24 अप्रैल 2007 अभिवक्ता रॉय बचाव पक्ष के गवाह के तौर पर सुशील और उसके मालिक से कुछ सवाल पूछती हैं। इन दोनों के बयानों के आधार पर अभिवक्ता रॉय यह साबित कर देती हैं कि संदूक की शांति के संदूक में मिले दस हज़ार सुशील और शांति की कमाई की रकम भी हो सकती है। उसके बाद जो डिफेंस लॉयर होती हैं वो ये साबित कर देती हैं कि ऐसा है कि जो पैसे मिले हैं वो सुशील और शांति की रकम भी हो सकती है, उनकी बचत भी हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि ये उनके द्वारा चुराए गए ही पैसे हों, वो ये बात साबित कर देती हैं। उसके बाद पंद्रह मई 2007 जब आता है, जब मुकदमा ख़त्म होने के नज़दीक पहुँच जाता है, कार्रवाई के बाद कार्रवाई होती है और फाइनली जब ये ख़त्म होने वाला होता है, तभी सुशील जो शांति का ब्रदर होता है उसको ये बात पता चलती है कि इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर शर्मा ने युवाओं के एक गिरोह का भंडाफोड़ किया है। इस गिरोह के लिए शिंदे के मोहल्ले में गहने की चोरी करते हैं। श्रीमती शिंदे के बेटे के कुछ दोस्त भी इस गिरोह के सदस्य हैं। उनके पास से श्रीमती शिंदे का हार बरामद हो जाता है। तो उसके बाद जो इंस्पेक्टर शर्मा होते हैं उन्होंने एक युवाओं का गिरोह पकड़ा होता है जो कि मोहल्ले से गहने चुराते हैं और इस गिरोह में जो श्रीमती शिंदे होती हैं उनके बेटे के कुछ दोस्त भी होते हैं इस गिरोह के अंदर। उनके पास से श्रीमती जो शिंदे होती है उनका हार भी मिल जाता है। सुशील यह बात अभिवक्ता रॉय को बताता है। अब अभिवक्ता रॉय बचाव पक्ष के गवाह के तौर पर इंस्पेक्टर शर्मा को अदालत में पेश करती हैं। फिर जो अभिवक्ता रॉय होती हैं वो उसको बुलाती हैं, जो इंस्पेक्टर रॉय रॉय होते हैं उनको बुलाती है और उनसे बयान लेती हैं। सब इंस्पेक्टर शर्मा बताते हैं कि उन्होंने जो चीज़ें बरामद की हैं उसमें श्रीमती शिंदे का हार भी मिला है। उन्होंने लड़कों का एक गिरोह पकड़ा है जिसने यह हार चुराया है। फिर वो बोलती हैं कि हाँ, वो बोलते हैं कि हाँ हमने एक गिरोह पकड़ा है जिसमें श्रीमती जो शिंदे हैं उनका हार भी मिला है। उन्होंने लड़कों का एक गिरोह पकड़ा है जिस जिसने मतलब ये बात कबूल भी कर ली है कि हाँ उनके द्वारा ही हार चुराया गया था। उसके बाद जो न्यायाधीश महोदय होते हैं वो सारे गवाहों के बयान सुनते हैं। इंस्पेक्टर शर्मा का बयान सुनने के बाद अभिवक्ता रॉय न्यायाधीश के सामने ये दलील देती हैं कि अब शांति निर्दोष साबित हो चुकी है, इसीलिए उसे बरी कर दिया जाए, क्योंकि अब ये बात साबित हो चुकी है कि हाँ उसने चोरी नहीं किया, जो एक ये युवाओं का ग्रुप है इन लोगों के द्वारा चोरी की गई है, तो अब शांति को छोड़ दिया जाए। उसके बाद शांति को चोरी के इल्ज़ाम से बरी किया जाता है, यानी उसको छोड़ दिया जाता है। पुलिस ने जो दस हज़ार बरामद किए थे उन्हें भी आपको लौटा दिया जाएगा, ऐसा जो मजिस्ट्रेट होते हैं वो उसको कहते हैं। उन्होंने लिखित फैसले में इस बात पर भी जोर दिया कि तफ्तीश से सब इंस्पेक्टर की लापरवाही पर ख़ास तौर पर ध्यान दिया जाए, जिसकी वजह से शांति को जेल में रहना पड़ा। तो उसके बाद वो इस बात पे भी जोर देते हैं कि जो सब इंस्पेक्टर की गलती हुई है, इसमें जो लापरवाही हुई है उसके ऊपर भी ध्यान दिया जाए, क्योंकि बिना उसकी गलती के, क्योंकि उन्होंने जांच पड़ताल नहीं किया अच्छे से, जो हमारे सब इंस्पेक्टर थे उन्होंने अच्छे से जाँच पड़ताल नहीं की। इसके अलावा उसके भाई को भी बंद करके रखा, उसको मारा पीटा दो दिन तक। तो इसकी जाँच की जाए और इस वजह से एक साल तक कहीं ना कहीं शांति को जेल में बिताना पड़ा बिना किसी गलती के, सिर्फ शक के आधार पर, ठीक है। अब आता है हमारा आपराधिक न्याय व्यवस्था में मुख्य लोग। हमने ये जो केस स्टडी देखी अभी, इसमें अगर जो चार लोग हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहे। इस घटना में मुख्य लोग पुलिस, सरकारी वकील, बचाव पक्ष का वकील और न्यायाधीश, यह चार अधिकारी आपराधिक न्याय व्यवस्था में मुख्य लोग होते हैं। तो अगर कोई भी इस तरह के अपराध का मामला होता है तो उसमें चार लोग, जो चार लोग होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। एक हमारे पुलिस, दूसरा हमारे सरकारी वकील जो कि हमारे राज्य की तरफ से, पूरे समाज की तरफ से किसी चीज़ को प्रेजेंट करते हैं, दूसरा हमारी डिफेंस की यानी बचाव का जो वकील होता है, और चौथे हमारे सबसे इम्पोर्टेंट हमारे न्यायाधीश। एक बार फिर से हम इस पूरी घटना को देख लेते हैं स्टार्टिंग से। सबसे पहले तो जो मिसेस शिंदे होती हैं उनका हार चोरी हो जाता है। उसके बाद वो सीधे पुलिस के पास चले जाते हैं। जो मिस्टर शिंदे होते हैं उनके हस्बैंड, वो पुलिस के पास चले जाते हैं और जो पुलिस होती है वो उसकी अच्छे से कार्रवाई नहीं करती है, सीधा जाके जो शांति होती है उसको गिरफ्तार कर लेते हैं, एफआईआर लिखते हैं, उसको गिरफ्तार कर लेते हैं। उसके बाद जो पुलिस होती है वो चार्जशीट बनाती है, चार्जशीट बनाती है वो, और उसको ले जाके वो कोर्ट में दे देती है, ठीक है। और कोर्ट में देने के बाद दो तरह के हमने वकील देखे, एक तो हमारा पब्लिक प्रोसिक्यूटर होता है, दूसरा हमारा जो होती हैं वो डिफेंस लॉयर होती हैं, जो हमारी कमला रॉय थी, ठीक है। तो अगर पब्लिक प्रोसिक्यूटर की तरफ से कोई भी विटनेस दिया जाता है तो उसे प्रोसिक्यूटर विटनेस कहा जाता है, और अगर डिफेंस की तरफ से कोई भी आ, वो दिया जाता है, डिफेंस लॉयर लॉयर की तरफ से कोई भी विटनेस दिया जाता है तो उसे डिफेंस विटनेस कहा जाता है, ठीक है। तो इस तरह हमारा पूरा प्रोसेस चलता है। उसके बाद जो जज होते हैं वो फैसला करते हैं कि हर चीज़ को देखते हैं, वो सारे सबूतों को देखते हैं, हर चीज़ को देखते हैं। फिर अगर वो पाते हैं कि हाँ कोई दोषी है या नहीं है तो उसके आधार पर वो फैसला देते हैं। जैसा कि इस केस में जो शांति थी वो दोषी नहीं थी, इसीलिए उसको छोड़ दिया गया। तो इस पूरे प्रोसेस में हमारे चार लोग इंपॉर्टेंट रहे, एक हमारी पुलिस इंपॉर्टेंट रही, सरकारी वकील इंपॉर्टेंट रहे, बचाव पक्ष का जो वकील रही वो इंपॉर्टेंट रहे, और जो न्यायाधीश थे वो इंपॉर्टेंट रहे, ठीक है। अब आता है अपराध की जाँच करने में पुलिस की भूमिका। अगर हम पुलिस की भूमिका की बात करें कि इस तरह के जो भी अपराध होते हैं अगर उसकी जाँच करनी है तो पुलिस वालों की क्या भूमिका होती है, तो पुलिस का एक महत्वपूर्ण काम होता है किसी अपराध के बारे में मिली शिकायत की जाँच करना। जाँच के लिए गवाहों के बयान दर्ज किए जाते हैं और सबूत इकट्ठा किया जाता है। अगर पुलिस के पास इस तरह का कोई भी अपराध आता है तो वो उसकी शिकायत की जाँच करती है। जाँच के लिए वो गवाहों का बयान लेती है। अगर सबसे पहले तो वो जाँच करेगी कि हाँ इस तरह की घटना हुई है नहीं हुई है, और इसके लिए वो गवाह गवाहों को देखेगी जो भी होंगे, और उसके बाद वो जो सबूत होते हैं उसको इकट्ठा करने का काम करती है।
इस जाँच के आधार पर पुलिस अपनी राय बनाती है। अगर पुलिस को ऐसा लगता है कि सबूतों से आरोपों, आरोपी का दोष साबित होता दिखाई दे रहा है तो पुलिस अदालत में आरोप पत्र चार्जशीट दाखिल कर देती है। और अगर पुलिस को ऐसा लगता है कि हाँ ये सारे जो भी हमें सबूत मिले हैं वो आरोपी के विरुद्ध हैं, यानी उसके खिलाफ है, यानी उससे उसका दोष साबित हो रहा है, तो वो फिर क्या करते हैं कि वो चार्जशीट या फिर आरोप पत्र, हिंदी में आरोप पत्र और इंग्लिश में चार्जशीट कहते हैं, वो अदालत में ले जाके दाखिल कर देते हैं। उसके बाद कानून का शासन, कानून का शासन यानी हर व्यक्ति देश के कानून के अधीन है, पुलिस भी इसी कानून के तहत आती है। हमारे यहाँ पर यानी हमारे देश में कानून का शासन है, कोई भी व्यक्ति चाहे वो कोई भी हो, राष्ट्रपति ही क्यों ना हो, वो कानून से ऊपर नहीं होता, हर कोई कानून के अंडर में होता है। तो कानून का शासन यानी हर व्यक्ति देश के कानून के अधीन है, जो पुलिस भी है वो भी कानून के तहत ही काम करेगी। जो भी लॉ होंगे पुलिस को वो फॉलो करने ही पड़ेंगे। हर व्यक्ति हमारे यहाँ पे लॉ को फॉलो करता है, चाहे वो मजिस्ट्रेट हो, जज हो या फिर पुलिस हो या फिर लॉयर्स हो, सबको कानून को फॉलो करना पड़ता है। कानून से ऊपर कोई भी नहीं है। पुलिस को हमेशा कानून के मुताबिक और मानव अधिकारों का सम्मान करते हुए जाँच करनी चाहिए। जो पुलिस होती है उसको हमेशा एक तो कानून के दायरे में रह के और दूसरा मानव अधिकारों, जो भी लोग हैं उनके अधिकारों की रक्षा करते हुए, उनका सम्मान करते हुए जाँच करनी चाहिए। सर्वोच्च न्यायालय ने गिरफ्तारी, हिरासत और पूछताछ के बारे में पुलिस के लिए कुछ दिशा निर्देश तय किए हुए हैं। जो हमारी सर्वोच्च न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट है, उसने हमेशा से ही गिरफ्तारी, हिरासत और पूछताछ के बारे में पुलिस के लिए कुछ गाइडलाइंस दी हुई है। इन दिशा निर्देशों के अनुसार पुलिस को जाँच के दौरान किसी को भी सताने, पीटने या गोली मारने का अधिकार नहीं है। अगर कोई भी जो पुलिस है वो किसी को गिरफ्तार करती है, हिरासत में लेती है या पूछताछ करती है, तो वो उस दौरान यानी जाँच के दौरान कभी भी किसी को सता नहीं सकती, उसको पीट नहीं सकती, उसको गाली नहीं दे सकती, उसको मार नहीं सकती। किसी छोटे से छोटे अपराध के लिए भी पुलिस किसी को कोई सज़ा नहीं दे सकती, क्योंकि सज़ा देने का काम कोर्ट का है, ना कि पुलिस का है। उनका काम इस सब की जाँच पड़ताल करने का है, ठीक है। अब आता है हमारा संविधान के अनुच्छेद 22 और फौजदारी कानून में प्रत्येक गिरफ्तार व्यक्ति को कुछ मौलिक अधिकार दिए गए हैं। तो कुछ तो हो गए कि पुलिस को क्या गाइडलाइंस दी गई हैं, उसके अलावा हमारे भी कुछ मौलिक अधिकार होते हैं। यानी अगर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा रहा है तो उसके कुछ मौलिक अधिकार होते हैं, ठीक है। गिरफ्तारी के समय उसे यह जानने का अधिकार है कि गिरफ्तारी किस कारण से की जा रही है। अगर किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट किया जा रहा है तो उसे ये जानने का पूरा हक है कि उसको गिरफ्तार किस कारण से किया जा रहा है। गिरफ्तारी के 24 घंटे के भीतर मजिस्ट्रेट के सामने पेश होने का अधिकार, 24 घंटे के अंदर उसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। अगर संडे या फेस्टिवल हो गया तो बात अलग होती है, वरना 24 घंटे के अंदर उसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना ही होता है।
गिरफ्तारी के दौरान या हिरासत में किसी भी तरह के दुर्व्यवहार या यातना से बचने का अधिकार। अगर गिरफ्तारी की गई है तो उस टाइम पे हिरासत में लिया गया है तो किसी भी तरह के जो दुर्व्यवहार होते हैं या यातना नहीं की जा सकती उस व्यक्ति के साथ। इसके अलावा पुलिस हिरासत में दिए गए इकबालिया बयान का आरोपी के खिलाफ सबूत के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। और पुलिस जब हिरासत में लेती है लोगों को तो उस टाइम पे अगर कोई भी इकबालिया बयान दिया गया है तो उसको सबूत के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि वो वो लोग, उन लोगों ने डर के दे दिया हो या फिर पुलिस वालों ने बहुत ज़्यादा मारा पीटा हो, इसलिए उन्होंने ऐसा बयान दिया हो। इस वजह से इसको सबूत के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। पंद्रह साल से कम उम्र के बालक और किसी भी महिला को केवल सवाल पूछने के लिए थाने में नहीं बुलाया जा सकता। अगर कोई केस हो तो बात अलग होती है, लेकिन सिर्फ सवाल जवाब करने के लिए पंद्रह साल से कम उम्र के बालकों को और किसी भी महिला को सवाल पूछने के लिए थाने में, पुलिस स्टेशन में नहीं बुलाया जाता है। ठीक है, अब आता है हमारा डी के बासु दिशा निर्देश, यानी जो हमारी सर्वोच्च न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट है, वो किसी भी व्यक्ति की गिरफ्तारी, हिरासत और पूछताछ के बारे में जो पुलिस है या फिर जो भी अन्य संस्थाएँ हैं उन लोगों को कुछ खास तरह की शर्त और प्रक्रियाएँ उसने तय कर दी हैं। इसे हम डी के बासु दिशा निर्देश कहते हैं। इसमें यह है कि जो गिरफ्तारी होती है या जांच करने वाले पुलिस अधिकारी जो होते हैं उनकी पोशाक पर उसकी पहचान, नाम पट्टी यानी उसका जो नेम होता है, जो भी पुलिस अधिकारी हैं उनका प्रॉपर नेम और उनका पद यानी उनकी जो पोस्ट होती है वो बहुत ही सटीक रूप से यानी बहुत अच्छे से उस पर अंकित होनी चाहिए, उस पर लिखी होनी चाहिए। गिरफ्तारी के समय अरेस्ट मेमो के रूप में गिरफ्तारी संबंधी पूरी जानकारी का कागज़ तैयार किया जाए। उसके बाद गिरफ्तारी संबंधी यानी जो गिरफ्तार किया गया है उससे जुड़ा जो भी पूरी जानकारी का एक कागज़ स्टेटमेंट तैयार किया जाता है। उसमें गिरफ्तारी के समय तारीख का उल्लेख होना चाहिए, उसके सत्यापन के लिए कम से कम एक गवाह होना चाहिए। उसके अलावा उसमें डेट्स लिखी जाती हैं, टाइम लिखा जाता है और वो सही है या नहीं इसके लिए एक गवाह का, कम से कम एक गवाह का होना तो बहुत ज़रूरी हो जाता है। वह गिरफ्तार सदस्य के परिवार का व्यक्ति भी हो सकता है और इस मौके पर गिरफ्तार होने वाले व्यक्ति के दस्तखत होने चाहिए। तो वो जो गिरफ्तार व्यक्ति मतलब वो जो गवाह होता है वो उसकी फैमिली का कोई मेंबर भी हो सकता है। इस मौके पर गिरफ्तार होने वाले जो व्यक्ति हैं उनके साइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। गिरफ्तार किए गए, हिरासत में रखे गए या जिससे पूछताछ की जा रही है, ऐसे व्यक्ति को अपने किसी संबंधी या दोस्त या शुभचिंतक को जानकारी देने का अधिकार होता है। अगर किसी को गिरफ्तार किया गया है या फिर उनको हिरासत में लिया गया है या फिर आ, मतलब उनसे पूछताछ करने के लिए उन्हें लिया गया है, तो ऐसे व्यक्तियों को ये पूरा अधिकार है कि वो अपने जो सगे संबंधी होते हैं उनको आ, मतलब सूचित कर सकें, ठीक है, उनको बता सकें कि हाँ हम यहाँ हैं, इस प्रॉब्लम में हैं, इस तरह की चीज़ें। जो गिरफ्तार व्यक्ति का दोष या संबंधी, सॉरी, जो गिरफ्तार व्यक्ति का दोस्त या संबंधी ज़िले से बाहर होता है, यानी उसका जो फ्रेंड होता है वो अगर ज़िले से बाहर होता है तो गिरफ्तारी के आठ से बारह घंटे के भीतर में, उसके अंदर में, यानी आठ से बारह घंटे के अंदर में उसे गिरफ्तारी के समय, स्थान और हिरासत की जगह के बारे में जानकारी भेज देनी चाहिए। अगर गिरफ्तार किए गए व्यक्ति के पास ऐसा कोई नहीं है, उसका सगा संबंधी नहीं है, उसका दोस्त नहीं है, तो आठ से बारह घंटे के अंदर में उससे रिलेटेड जो भी व्यक्ति होगा, उसका फ्रेंड या उसका शुभचिंतक या उसका कोई रिलेटिव, उसको संदेशा भेज दिया जाता है, उसको बताया जाता है आठ से बारह घंटे के अंडर में। सरकारी वकील की भूमिका। अब हम ये देखते हैं कि जो सरकारी वकील होता है उसकी क्या भूमिका होती है। किसी आपराधिक उल्लंघन को जनता के विरुद्ध माना जाता है, यानी वह अपराध केवल पीड़ित व्यक्तियों को ही नुकसान नहीं पहुंचाता बल्कि पूरे समाज के प्रति अपराध होता है। तो अगर कोई भी इस तरह का मामला होता है, यानी अपराध से रिलेटेड कोई मामला मामला होता है, क्रिमिनल होता है, तो उसको सिर्फ जनता के विरुद्ध माना जाता है, उल्लंघन को जनता के यानी पूरी जनता के विरुद्ध माना जाता है। जो सिर्फ पीड़ित व्यक्ति है, केवल पीड़ित व्यक्ति को ही नुकसान नहीं होता, इस चीज़ से सिर्फ एक व्यक्ति को नुकसान नहीं होता बल्कि पूरे समाज के प्रति अपराध होता है। जैसा कि हमने लास्ट चैप्टर में लक्ष्मण की स्टोरी पढ़ी थी कि जो लक्ष्मण होते हैं, एक मतलब मैन होता है लक्ष्मण, वो अपनी वाइफ को जला देते हैं उसके लिए, दहेज के लिए वो अपनी वाइफ को जला देते हैं। अपनी उसकी मम्मी और जो लक्ष्मण होते हैं वो दोनों मिलके उसकी वाइफ होती है सुधा, उसको दहेज के लिए जला देते हैं। उसको रोज़ मारा, वो लोग मारते पीटते हैं, एक दिन अचानक से ही उसको जला दिया जाता है। तो इस तरह की जो घटनाएँ होती हैं कहीं ना कहीं वो पूरे समाज को इफ़ेक्ट डालती हैं, क्योंकि फिर जो दूसरे लोग होंगे इससे उन लोगों को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, वो लोग कहीं ना कहीं डर जाएँगे या जो क्रिमिनल क्रिमिनल माइंड के लोग होंगे उनमें इस चीज़ को करने की हिम्मत आ सकती है, ठीक है। तो ऐसे जो मामले होते हैं वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं। तो इस वजह से जो, क्योंकि सुधा के साथ ये चीज़ हुई तो इससे सिर्फ सुधा को नहीं दिक्कत हुई, इससे पूरे समाज को दिक्कत होने वाली है आने वाले समय में, या मतलब हो रही है। तो इस वजह से इस मामले को लक्ष्मण राज्य बनाम लक्ष्मण कहा गया था, ठीक है, यानी स्टेट वर्सेस लक्ष्मण। उसी तरह हमने जो इसमें केस पढ़ा, हमने जो केस स्टडी पढ़ी स्टार्टिंग में, इसीलिए इस मुकदमे को श्रीमती शिंदे बनाम शांति अब्राहम हेम्ब्राम की बजाय राज्य बनाम शांति हेम्ब्राम के नाम से जाना जा सकता है। अदालत में सरकारी वकील राज्य का पक्ष प्रस्तुत करता है। तो इस मामले को हम, क्योंकि श्रीमती शिंदे का हार चोरी हुआ था, तो श्रीमती शिंदे बनाम शांति हेम्ब्राम की बजाय इसे हम राज्य बनाम शांति हेम्ब्राम कहेंगे, क्योंकि भले शांति मतलब सही साबित हो गई, मतलब उसने चोरी नहीं किया था, लेकिन इल्ज़ाम तो उस पर चोरी का ही लगा था, इसीलिए इसे राज्य बनाम शांति हेम्ब्राम का इल्ज़ाम उसके ऊपर लगाया गया था, इसको ये नाम दिया गया। और इसमें जो सरकारी वकील होते हैं उनकी बहुत ज़्यादा अच्छी भूमिका होनी चाहिए, उनकी बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका हो जाती है, क्योंकि अदालत में सरकारी वकील राज्य का पक्ष प्रस्तुत करते हैं, वो राज्य की तरफ से बोलते हैं कि अगर इस तरह की घटनाएँ होती हैं तो वो हमारे समाज के लिए अच्छी नहीं है, ये जो क्रिमिनल माइंड के लोग हैं उन लोगों को प्रोत्साहन दे सकती है, वो इस तरह के पक्ष रखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब आता है हमारा सरकारी वकील की भूमिका तब शुरू होती है जब पुलिस जाँच पूरी करके अदालत में आरोप पत्र दाखिल कर देती है। तो जो आ, सरकारी वकील होते हैं उनकी भूमिका तब शुरू होती है जब जो कोर्ट होता है वहाँ पे चार्जशीट आ जाता है और उसके बाद फिर वो आगे काम करते हैं। सरकारी वकील की इस जाँच में कोई भूमिका नहीं होती, यानी जो जाँच हो रही होती है पुलिस की तरफ से उसमें उनकी कोई भूमिका नहीं होती, जो उनके पास चार्जशीट आता है उसके बाद वो आगे का काम करते हैं। उसे राज्य की ओर से अभियोजन प्रस्तुत करना होता है। न्यायालय के पदाधिकारी के रूप में उसकी जिम्मेदारी है कि वह निष्पक्ष रूप से अपना काम करे और अदालत के सामने सारे ठोस तथ्य, गवाह और सबूत पेश करे, तभी अदालत सही फैसले दे सकती है। तो उनका ये दायित्व बन जाता है, उनकी ये जिम्मेदारी बन जाती है कि वो निष्पक्ष रूप से अपना काम करे, क्योंकि अगर वो निष्पक्ष रूप से काम करेंगे तभी जो अदालत होगी वो सही फैसला दे पाएगी। ठोस तथ्य, गवाह और सबूत पेश करे, उनका ये काम है कि वो बिल्कुल सही तथ्य, गवाह और सबूत दे, तभी जो अदालत होगी वो एक सही इंसाफ दे पाएगी, तभी अदालत सही फैसला दे सकती है। न्यायाधीश की भूमिका, अब हम पढ़ते हैं जो न्यायाधीश होते हैं, जो हमारे जज होते हैं, उनकी क्या भूमिका रहती है। न्यायाधीश निष्पक्ष भाव से और खुली खुदी खुली अदालत में मुकदमे का संचालन करते हैं। तो जो हमारे न्यायाधीश होते हैं वो निष्पक्ष रूप से कोई भी फैसला देते हैं और खुली अदालत में देते हैं। खुली अदालत यहाँ यानी वहाँ पे जो आम जनता होती है वो भी मौजूद होते हैं, जिसके ऊपर आरोप लगाया गया है वो भी होता है, उसके जो रिलेटिव्स होते हैं वो भी होते हैं, मतलब एक पूरी अच्छी व्यवस्था होती है। न्यायाधीश सारे गवाहों के बयान सुनते हैं और अभियोजन पक्ष और बचाव पक्ष की तरफ से पेश किए गए सबूतों की जाँच करते हैं। तो सरकारी वकील की तरफ से जो भी चीज़ें रखी गई उसको भी सुनते हैं और जो बचाव पक्ष होता है, डिफेंस लॉयर होता है, उनकी तरफ से भी वो सारी बातों को सुनते हैं, उसके बाद सारे सबूतों को देखते हैं, उसकी जाँच करते हैं। अब ने अपने सामने मौजूद बयानों व सबूतों के आधार पर कानून के अनुसार न्यायाधीश ही यह तय करते हैं कि आरोपी सचमुच दोषी है या नहीं। उसके बाद उनके सामने जो भी सबूत आते हैं, बयान आते हैं, उसके आधार पर वो कानून के अनुसार यानी लॉ के अनुसार ये तय करते हैं कि वो व्यक्ति दोषी है या नहीं। और कानून में उस दोष के लिए जो सज़ा होती है या जुर्माना होती है, न्यायाधीश उसे वो देता है। अगर आरोपी दोषी पाया जाता है तो न्यायाधीश उसे सज़ा सुनाते हैं। वह कानून में दिए गए प्रावधानों के अनुसार के हिसाब से दोषी व्यक्ति को जेल भेज सकते हैं या उस पर जुर्माना लगा सकते हैं या एक साथ दोनों तरह की सज़ा दे सकते हैं। तो जब न्यायाधीश ये देख लेते हैं कि व्यक्ति दोषी है या नहीं, अगर दोषी नहीं होता है तो उसे छोड़ दिया जाता है, अगर दोषी होता है तो जो भी प्रावधान है उसके अकॉर्डिंग वो व्यक्ति को या तो जेल भेज सकते हैं या उस पर जुर्माना लगा सकते हैं, या फिर एक साथ वो दोनों चीज़ें कर सकते हैं। किसी व्यक्ति पर जुर्माना भी लगाया जा सकता है और उसको जेल में भी डाला जा सकता है, ठीक है। अब आता है हमारा निष्पक्ष सुनवाई। निष्पक्ष सुनवाई के लिए कई बातों का पालन करना ज़रूरी है। अगर हमें कहीं भी एक निष्पक्ष यानी एक फेयर डिसीज़न देना है तो उसके लिए बहुत सारी बातों को ध्यान में रखना ज़रूरी हो जाता है। संविधान के अनुच्छेद एक इक्कीस यानी आर्टिकल ट्वेंटी वन में जीवन के अधिकार का आश्वासन दिया गया है। हर किसी को जीवन का अधिकार दिया गया है। हमारे आर्टिकल ट्वेंटी वन में, हमारे संविधान में हर किसी को जीवन का अधिकार है। यानी किसी भी व्यक्ति के जीवन या स्वतंत्रता को केवल एक तर्कसंगत और न्यायपूर्ण कानूनी प्रक्रिया के जरिए ही छीना जा सकता है। तो अगर किसी का भी जीने का अधिकार छीना जा रहा है या उसकी स्वतंत्रता, उसकी आज़ादी छीनी जा रही है, तो उसका पूरा एक प्रोसेस है। अगर वो पूरा प्रोसेस फॉलो होता है तो उसी के आधार पर छीना जा सकता है। अदरवाइज़ सिर्फ शक के आधार पर या सिर्फ हम ऐसा सोच लें कि हाँ उसने ही चोरी की है, इस आधार पर हम किसी से ऐसा ऐसा अधिकार नहीं छीन सकते हैं। तो जैसा कि हमने जो केस स्टडी पढ़ी उसमें भी कुछ ऐसा ही हुआ। जैसे अगर न्यायाधीश किसी ऐसी जगह पर मुकदमा चलाते जहाँ शांति और सुशील दोनों ही नहीं जा सकते तो क्या होता। जैसे अगर मान लीजिए कि जो न्यायाधीश थे वो किसी ऐसी जगह पर मुकदमा चलाते जहाँ पे ना तो शांति जा पाती और ना ही उसका ब्रदर सुशील जा पाता, तो क्या होता। वहाँ पे जज होते, जो मजिस्ट्रेट थे, सॉरी जो मजिस्ट्रेट थे वो होते, दोनों तरफ के लॉयर होते और वो लोग तीनों आपस में मिलके फैसला कर लेते कि शांति दोषी है या नहीं दोषी है। वहाँ पे ना सबूतों को रखा जाता ना बयान रखे जाते, बस आपस में ही वो लोग डिसाइड कर लेते। तो क्या लगता है इससे क्या निष्पक्ष निष्पक्ष सुनवाई हो पाती? क्या एक फेयर डिसीजन आ पाता? नहीं आ पाता। अगर न्यायाधीश ने शांति की अभिव्यक्ता रॉय को अभियोजन की ओर से प्रस्तुत किए गए श्रीमती शिंदे आदि गवाहों से जिरह करने का पर्याप्त समय ना दिया होता और पहले ही मान लेते कि शांति दोषी है तो क्या होता। अगर जो न्यायाधीश थे उन्होंने मतलब मौका ही नहीं हो, दिया होता क्रॉस क्वेश्चन का या फिर टाइमिंग ही नहीं दिया होता क्रॉस क्वेश्चन करने का, तो क्या होता, ठीक है।
क्या ये ये फैसला सही निकल पाता? क्या शांति को मतलब निर्दोष साबित कर पाते वहाँ के लोग? नहीं कर पाते, ठीक है। अगर इस तरह की कोई भी बात होती तो इसे निष्पक्ष सुनवाई नहीं कहा जा सकता। तो अगर इस तरह की कोई भी बात होती है तो इसे निष्पक्ष सुनवाई हम नहीं कह सकते। निष्पक्ष सुनवाई यानी फेयर डिसीजन हम वहीं पे बोल सकते हैं, वहीं पर हो सकता है जहाँ पर एक तो सब लोग आ सके, यानी जो दोषी है वो व्यक्ति भी आ रहा है, मतलब दोषी क्या, जिसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया है वो भी आ रहा है, उसके रिलेटिव भी हैं, वहाँ पे मतलब गवाहों को पेश किया जा रहा है, सबूतों को रखा जा रहा है, जो जज हैं, जो मजिस्ट्रेट हैं वो हर बात को सुन रहे हैं, फिर उसके आधार पर फैसला दे रहे हैं, तो इसे ही हम फेयर ट्रायल कह सकते हैं। निष्पक्ष सुनवाई में यह सुनिश्चित किया जाता है कि संविधान के अनुच्छेद 21 का पूरी तरह से पालन किया जाएगा। निष्पक्ष सुनवाई में यानी फेयर ट्रायल में ये देखा जाता है कि जो हमारा आर्टिकल 21 है उसको पूरी तरह से उसका पालन किया जाए। शांति के आरोप पत्र और उन सभी साक्ष्यों की एक प्रति दी गई थी जो अभियोजन, जो एक मिनट, जो अभियोजन जो अभियोजन पक्ष ने उसके खिलाफ अदालत में पेश की थी। तो शांति को एक चार्जशीट दी गई थी, उसकी कॉपी दी गई थी, जो कि जो अभियोजन पक्ष वाले थे वो उन्होंने उसके खिलाफ अदालत में पेश की थी। शांति पर चोरी का आरोप लगाया गया था जो कानूनन अपराध है या मुकदमा, यह मुकदमा जनता के सामने खुल, खुली अदालत में चलाया गया। शांति का भाई सुशील अदालत की कार्यवाही में मौजूद था और इसमें शांति भी मौजूद थी, उसका जो भाई था वो भी मौजूद था। मुकदमा आरोपी की उपस्थिति में चलाया गया। शांति का एक वकील से बचाव किया गया। तो ये जो मुकदमा था उसे, जो हमारी शांति थी उस, ये जो मुकदमा था उसको आरोपी के उपस्थिति में चलाया गया। इसके अलावा जो शांति थी उसको वकील भी दिया गया ताकि वो उसका बचाव कर सके। शांति की अभिव्यक्ता रॉय को अभियोजन पक्ष की ओर से पेश किए गए सारे गवाहों से जिरह करने का मौका दिया गया। अभिव्यक्ता रॉय को शांति की ओर से गवाह पेश करने का अधिकार दिया गया। तो हर तरह की जिरह की भी मतलब हर तरह की जिरह की भी सुविधाएँ दी गई। इसके अलावा जो अभियुक्ता रॉय थी उनको शांति की ओर से गवाह पेश करने का भी कि मतलब मुझे इस लेडी को सही साबित करना है, उसके लिए जो डिफेंस लॉयर थी उन्होंने लगातार एक से एक गवाह भी पेश किए ताकि वो सही साबित हो सके। पुलिस ने शांति के खिलाफ चोरी का मामला दर्ज किया था, लेकिन न्यायाधीश ने उसे निर्दोष मानते हुए मुकदमा चलाया और अभियोजन पक्ष को निर्णायक रूप से सिद्ध करना था कि शांति ही दोषी है। तो जो पुलिस थी हमारी उसने तो सीधा जाके जो शांति थी उसको गिरफ्तार कर लिया, ठीक है, बल्कि उनकी जो जांच पड़ताल थी वो अच्छी नहीं थी, जो भी रूल्स हैं उसके अकॉर्डिंग काम नहीं किया गया पूरी तरह से।
ठीक है, लेकिन उन्होंने तो जाँच पड़ताल नहीं की या सबूतों को इकट्ठा नहीं किया, लेकिन जो न्यायाधीश थे उन्होंने बिल्कुल उसको निर्दोष मानते हुए, वो शांति जो थी उसको बिल्कुल निर्दोष मानते हुए उन्होंने अपना फैसला दिया, क्योंकि अगर वो भी उसको दोषी मान लेते तो वो शायद निष्पक्ष ट्रायल नहीं दे सकते थे, वो एक फेयर डिसीजन नहीं दे पाते, ठीक है। तो इसीलिए उन्होंने शांति को बिल्कुल निर्दोष माना, जो भी उनके सामने सबूत आए, गवाह आए, उसके अकॉर्डिंग उन्होंने अपना डिसीजन दिया। इस मुकदमे में अभियोजन पक्ष ऐसा नहीं कर पाया, तो उसके ऊपर चोरी का मुकदमा लगा हुआ था शांति के ऊपर, इस वजह से जो अभियोजन पक्ष था वो साबित नहीं कर पाया कि उसने चोरी की है वाकई में। यह ज, यह जिसमें अदालत के सामने पेश किए गए साक्ष्यों के आधार पर ही मुकदमे का फैसला सुनाया। न्यायाधीश ने शांति की कमज़ोर स्थिति के आधार पर बिना सोचे समझे यह फैसला नहीं लिया कि वह सचमुच दोषी है। इसकी जगह न्यायाधीश का आचरण लगातार निष्पक्ष रहा। तो इस पूरे केस स्टडी में हमने ये चीज़ नोटिस की कि जो शांति थी उसकी कमज़ोर स्थिति को देख के कहीं भी जो मजिस्ट्रेट थे उन्होंने ये डिसीज़न नहीं दिया, उसकी कमज़ोर स्थिति को देखते हुए उन्होंने उसको दोषी नहीं कहा, बल्कि न्यायाधीश का जो आचरण था वो बिल्कुल फेयर रहा। पूरे टाइम उन्होंने हर सबूत को देखा, हर गवाह को देखा, ठीक है। साक्ष्यों से यह सिद्ध हो गया कि शांति के बजाय कुछ युवकों ने चोरी की थी, इसीलिए उन्होंने शांति को आज़ाद कर दिया। शांति को इसी में न्याय मिला, इसी से न्याय मिला क्योंकि उससे निष्पक्ष सुनवाई का मौका दिया गया था। तो क्योंकि उसे फेयर ट्रायल दिया गया था, इस वजह से उसको छोड़ दिया गया, उसको बरी कर दिया गया। तो इसमें जो हमारे न्यायाधीश रहे उनकी भूमिका बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि अगर वो भी पुलिस की तरह ये मान लेते कि हाँ ये दोषी है, तो शायद जो शांति थी वो नहीं बच पाती, उसको और ज़्यादा दिन जेल में रहना पड़ा। तो इसीलिए जो भी लोग होते हैं इस पूरे प्रोसेस में उन लोगों को बहुत ज़्यादा निष्पक्ष होना पड़ता है, ठीक है। इस तरह सभी लोगों को अपनी ज़िम्मेदारी सही से, सही ढंग से निभानी चाहिए। जितने भी लोग होते हैं, यानी स्पेशली इस वाले जो हमारी केस स्टडी थी इसमें जितने भी लोग थे, अगर सभी लोग अपना काम ज़िम्मेदारी से करेंगे तो सब लोगों को न्याय मिल सकता है। इसका मतलब है कि प्रत्येक नागरिक, चाहे वह विभिन्न वर्ग, जाति, धर्म और वैचारिक मान्यताओं की हो, मतलब किसी भी मान्यता के हों, किसी भी धर्म को मानते हों, कोई भी व्यक्ति हो, उन्हें निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार दिया जाए, उन्हें फेयर ट्रायल दिया जाना चाहिए हर व्यक्ति को। कानून के सामने हर कोई बराबर है। अगर प्रत्येक व्यक्ति का संविधान के माध्यम से, अगर प्रत्येक व्यक्ति का संविधान के माध्यम से निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार ना दिया जाए तो इस सिद्धांत का कोई खास मतलब नहीं रह जाएगा। अगर लोगों को निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार नहीं दिया जाएगा तो ये जो सिद्धांत दिया गया है इसका कोई मतलब नहीं रह जाएगा। इसीलिए हर व्यक्ति को, चाहे वो किसी भी जाति का हो, धर्म का हो, लिंग का हो, उसको फेयर ट्रायल की अनुमति मिलनी ही चाहिए, उसको ये मौका मिलना ही चाहिए ताकि वो खुद को साबित कर सके कि हाँ वो दोषी है या नहीं दोषी है, ठीक है। Thank you so much.